नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। एंड फॉर्चुनेटली कल भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जब ये स्टॉक अराउंड तीन साढ़े तीन परसेंट नीचे था और व्यू क्रिस्टल क्लियर था कि अपडेटेड वीडियो है, जिनके पास है उन्हें बेचना नहीं चाहिए। तीन सौ तीस रुपए का स्टॉप लॉस बन रहा है टेक्निकल टर्म्स पे, उसको होल्ड कीजिए। और मैंने इसी स्टॉप लॉस के साथ आपको बाइंग करने के लिए भी कहा था, केवल टेक्निकल टर्म्स पे, मेरा कोई फाइनेंशियल कोई फंडामेंटल्स के बेसिस पे इस समय 9000 के पी पे खरीदारी का राय नहीं है, लेकिन मोमेंट में है, स्टॉक ऊपर जा रहा है, बाइंग बन रही है, बड़े वॉल्यूम्स आ रहे हैं, तो एक स्टॉप लॉस जो टेक्निकल बेसिस पे बन रहा है उसके साथ हम इस स्टॉक को कैरी कर सकते हैं। अगर ये स्टॉक वो लेवल ब्रेक करेगा हमें एग्जिट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा ट्रेडिंग व्यू बन रहा है इस समय। इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने ढाई सौ, दो सौ बीस रुपए पे काफी वीडियोस बनाई हैं। आप जब ये Jio Finance 21 अगस्त 2023 को लिस्ट हुआ था, मुझे अच्छे से याद है, उस दिन से लेकर लगातार मैं हर दिन इस पे एक वीडियो बनाता था और सिर्फ एक ही चीज थी कि ये होल्ड वाली सिचुएशन है, ये बाइंग वाली सिचुएशन है, यहाँ पे खरीद के बैठे रहो, पैसा बहुत बड़ा बनेगा। आज इस कंपनी की तरफ से बड़ी अनाउंसमेंट आ रही है, तो कल सिर्फ अपडेट दी थी और आज आप सभी के लिए एक फ्रेश बड़ी खबर शेयर करने जा रहा हूं, बिग ब्रेकिंग जिसे आप कह सकते हैं। पहले कंपनी का भाव देखें तो आज लगभग तीन परसेंट मूव कर गया है ऊपर की तरफ। Jio Finance ग्यारह सौ बासठ यानी 1162 करोड़ का टर्नओवर ऑलरेडी मार्केट में Jio Finance के स्टॉक में अभी तक हो चुका है। स्टॉक 364 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है। हालांकि दिन के लेवल्स के हिसाब से देखूं तो अभी डे लो पे ट्रेड कर रहा है, ऊपर 372 होके आया है। तीन करोड़ शेयर्स ऑलरेडी ट्रेड कर गए हैं, जिसमें एवरेज वॉल्यूम 4.7 करोड़ शेयर्स का है। डिस्क्लेमर पहले ही देना चाहता हूं, इस भाव पे कोई खरीदारी की राय नहीं है और यहां पे कोई सेलिंग की राय नहीं है। ये एक अब आप कह सकते हैं अपडेटेड न्यूज की वीडियो है जो कल कंपनी की तरफ से फ्रेश अनाउंसमेंट आते हुए दिखी है, जो अपडेट कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स के साथ शेयर करी है, वही मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर रहा हूं। अब बढ़ते हैं आगे खबर की तरफ की क्या है बड़ी खबर। पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Blackrock. Blackrock दुनिया की सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, या फिर इसको सिंपल लैंग्वेज में समझो तो ये मान लो कि जितनी भारत की टोटल जीडीपी है उसका डबल या 2.5 टाइम्स Blackrock के पास एसेट्स हैं। Blackrock के साथ ये ऑलरेडी 50-50 जॉइंट वेंचर करार कर चुके हैं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के लिए, एएमसी कारोबार के लिए, और उसके लिए इन्हें लाइसेंस वगैरह सब मिल भी चुका है। और यहां कल कंपनी ने अनाउंस करा है कि Blackrock के साथ कंपनी दो नए फ्रेश कारोबार के लिए और जॉइंट वेंचर करते हुए दिख रही है। तो कौन से फ्रेश कारोबार हैं? अपने फेवरेट हैं, जिसको लेकर हम कंटिन्यू बात करते रहते हैं, वो उन्हीं कारोबार में उतर रही है। पहले मैं आपको हेडलाइन बता दूं, Jio Financial BlackRock enter into JV यानी joint venture for wealth management broking businesses. Wealth management से भी भारत में स्टॉक मार्केट में तीन लिस्टेड कंपनियां जो तीनों पे ही मेरी बाय कॉल रहती है, तीनों पे मैं बुलिश रहता हूं। Buy call in the mean bullish रहता हूं, मेरे को पसंद है कि ये वेल्थ क्रिएशन जो स्टॉक्स हैं ये डेफिनेटली बढ़िया कर रहे हैं और आगे भी करेंगे, क्योंकि स्टॉक मार्केट में लोगों का पेनिट्रेशन बढ़ेगा, जिसमें Nuvama wealth, Anand Rathi wealth management और आईआईएफएल वेल्थ मैनेजमेंट, ये तीनों ही कंपनियां अच्छी लगती हैं। अब जियो फाइनेंशियल Blackrock के साथ मिलकर वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार में उतरने वाला है। इनफैक्ट अनाउंसमेंट तो हो गई है, बस अप्रूवल वगैरह लगेंगे जो कि मिल ही जाएंगे एंड उसके बाद ये कामकाज शुरू करेंगे। तो यही कारण है स्टॉक इतना महंगा ट्रेड कर रहा है, क्योंकि मार्केट को लग रहा है कि आने वाले समय में तोड़ फोड़ करेगा स्टॉक फाइनेंशियल्स के बेसिस पे। एंड ब्रोकिंग बिजनेसेस, हालांकि इस फील्ड में मेरे को बहुत कंपटीशन दिखता है, बट हम सभी को पता है मोटा भाई है, उनके पास ऐसी ऐसी स्ट्रेटेजीज होती हैं कि मार्केट को पूरा डिस्टर्ब कर देते हैं और number one number two player आ जाते हैं हर फील्ड में। तो यहाँ पे ब्रोकिंग इंडस्ट्री के लिए एक बड़ा कंपटीशन खड़ा हो रहा है Jio Finance के रूप में। Let's see कैसे होगा कैसे नहीं होगा वो अभी पता नहीं है। तो कंपनी ने क्या कहा है, Jio Financial Services has signed an agreement with BlackRock Inc and BlackRock Advisory Singapore PTE Limited to form a 50-50 joint venture with Black, uh, with BlackRock to start its wealth management and broking business, the company said on Monday in its filing to the exchanges. The JV will also include the incorporation of wealth management company and a brokerage in India. आगे, this joint venture further strengthens the company's relationship with BlackRock Inc., with whom it had announced a 50-50 joint venture on July 26, 2023 to transform India's asset management industry through a digital first offering and democrat, uh, democrat, uh, democratize access to investment solution for investor in India, the company filing said. Already joint venture announce कर चुकी है म्यूचुअल फंड कारोबार के लिए, और अभी ये जो कारोबार है इसके लिए भी करते हुए देखिए दोनों पॉजिटिव है। अब let's see इसको, मतलब देखो एक होता है आइडिया, एक होता है एग्जीक्यूशन। आइडिया तो ठीक है, आपने लॉन्च कर दिया, बढ़िया है। अब इसको किस तरीके से आप एग्जीक्यूट करोगे, मार्केट को कैसे टैकल करोगे, कैसे कस्टमर बेस बढ़ाओगे, ये सब चीजें देखने वाली हैं, जिसमें मेरे को पूरा पूरा भरोसा है मोटा भाई पे कि वो कर देंगे। तो ये मेरी तरफ से एक फ्रेश अपडेट थी Jio Finance के स्टॉक के ऊपर। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.